जनरली ब्रेकआउट होता है और सेकंड कैंडल में ही अगर उसका मोमेंटम नहीं आता है तो उसे हम लोग फेल्ड ब्रेकआउट बोल सकते हैं। जनरली मैं ब्रेकआउट के टाइम पे तीन चीजों का ध्यान रखता हूँ, प्राइस, वॉल्यूम और टाइम। तो मैंने आज तक अपने लाइफ में मंथली टाइम फ्रेम में तो बहुत कम गैप देखे हैं कि मंथली टाइम फ्रेम में कोई स्टॉक गैप अप या गैप डाउन हुआ था और उसके बाद वो वापस से फिल हुआ हो, बट वीकली टाइम फ्रेम में मैंने बहुत देखे हैं और बहुत रेयर होते हैं जनरली। जैसे हम लोग बोलते हैं ना कि व्हाइट टाइगर बहुत रेयर होता है, वैसे ये वाले गैप्स भी बहुत रेयर होते हैं। तो अभी ये एक बहुत ही अच्छी इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी हो सकती है अगर आप लोग ऐसा सोचते हो कि कोई अच्छी लार्ज कैप और क्वालिटी कंपनी में एक रीजनेबल प्राइस में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, तो ये स्टॉक में आप लोगों को जरूर कंसीडर करना चाहिए। नमस्ते दोस्तों, मैं Vijay Thakkar और आप लोगों का सबका स्वागत है हमारे एक नए Stocks for the week के वीडियो में। अभी आज के वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि market क्या लग रहा है और इंडेक्स में हमें क्या करना चाहिए, कौन से लेवल्स पे ध्यान देना चाहिए। आज मैं आप लोगों के साथ कुछ सेक्टर डिस्कस करने वाला हूं जिन्होंने लास्ट वीक में बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया है। और आज वीडियो में एंड में मैं आप लोगों के साथ है ना दो स्टॉक शेयर करने वाला हूं। अभी एक स्टॉक तो जो है वो हमारा नॉर्मल उसने ऑल टाइम हाई ब्रेक किया है और ये स्टॉक रिसेंटली कुछ साल पहले ही लिस्ट हुआ था, पर इसके अंदर जो ब्रेकआउट हुआ है वो बहुत स्ट्रांग है। और एक आज मैं आप लोगों के साथ है ना एक अलग कॉन्सेप्ट शेयर करने वाला हूं जिसको मैं बोलता हूं गैप सपोर्ट वाला कॉन्सेप्ट। और अगर ये लंबे टाइम फ्रेम में आता है तो बहुत ही अच्छा होता है। तो वो स्टॉक ने आज एक अच्छा कंफर्मेशन दिया है। वैसे मेरे पास बताने के लिए आज आप लोगों के मतलब मुझे बताने के लिए आज बहुत सारे स्टॉक थे, बट, uh, मैंने सोचा कि आप लोगों को जो अच्छे मुझे लग रहे हैं जिसमें आप लोगों को एक नई लर्निंग मिल सकती है, वही स्टॉक आज मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगा और बाकी के नाम आप लोगों के साथ शेयर कर दूंगा। अभी आप लोगों ने देखा कि लास्ट वीक में जो मैंने आप लोगों के साथ एक एपटेक करके स्टॉक है वो शेयर किया था, उसने ऑलमोस्ट 25% रिटर्न दिया। तो अभी आप वहां पे एक चीज समझो कि वहां पे मैंने आप लोगों को कॉन्सेप्ट क्या समझाया था। अगर ऐसे कॉन्सेप्ट के स्टॉक आप लोगों को नेक्स्ट टाइम दूसरा कोई मिलता है तो आप अपना नॉलेज वहां पे अप्लाई कर सकते हो और मोस्टली आप लोगों को वहां पे सेम ही रिजल्ट मिलेगा। तो यही मेरे इंटेंशन होता है आप लोगों को। ये जो मेरा Stocks for the week का जो वीडियो का जो सीरीज है ना, वो मैंने इसीलिए बनाया था कि मैं आप लोगों के साथ नए-नए आइडियाज शेयर कर सकूं और आप लोगों को नए-नए कॉन्सेप्ट बता सकूं। और इसी तरीके से आज मैं आप लोगों के साथ नया एक कॉन्सेप्ट शेयर करूंगा। पहले हम लोग market डिस्कस कर लेते हैं। अभी हम लोग ने देखा कि लास्ट वीक में निफ्टी, मैंने अगर आप लोगों को याद होगा ना तो लास्ट वीक के वीडियो में बोला था कि निफ्टी एक रेंज में घूमेगा 18,100 से लेके 18,450। और हम लोग ने देखा कि लास्ट वीक market वही रेंज में था, सिर्फ एंड में मतलब फ्राइडे के दिन हमारे यहाँ पे देखा है कि market ने अपनी रेंज को ब्रेक कर दिया है। अगर आप ये निफ्टी की रेंज देखोगे ना तो ये सिर्फ लास्ट वीक की नहीं, एक्चुअली ये पूरे मई मंथ की रेंज थी। अभी 2-3 दिन के बाद मई मंथ भी खत्म हो जाएगा, बट अगर market ने ये रेंज को ब्रेक किया है ऑलमोस्ट एक महीने बाद तो कुछ अच्छी चीज होगी, वो अभी हम लोग चार्ट में देखते हैं। अभी आप लोग यहाँ पे जो निफ्टी का चार्ट देख रहे हो, ये पहले, पहले मैं मंथली टाइम फ्रेम पे आता हूँ।
और हमारा जो प्रॉपर एनालिसिस है वो आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। अभी यहाँ पे आप लोग देखो कि हम लोग ने अप्रैल मंथ में एक अच्छा अपसाइड मोमेंटम देखा था और अभी तक मई महीने मतलब क्लोज होने के लिए सिर्फ तीन दिन बाकी है, बट अगर हम लोग अभी देखें तो मई महीने का जो कैंडल है वो बहुत ही अच्छा है। अगर हम लोग वीकली टाइम फ्रेम की बात करें तो अगेन ये वीक का कैंडल भी बहुत स्ट्रांग है। और अगर अभी हम लोग डेली टाइम फ्रेम में आते हैं तो यहाँ पे मैंने आप लोगों को लास्ट वीडियो में भी समझाया था कि market को ये लेवल के आसपास एक सपोर्ट था, पहले रेजिस्टेंस था जिसने market ने ये रेजिस्टेंस लेवल को एज अ सपोर्ट लिया और यहाँ से market ने एक अच्छा रिजेक्शन किया। मैंने आप लोगों को लास्ट वीडियो में भी समझाया था। यहाँ से market रिजेक्ट हुआ और हमने देखा कि मतलब पूरे हफ्ते market यही रेंज में घूम रहा था और अभी ये रेंज को भी ब्रेक कर चुका है। अभी मैं वापस से ये वाली ड्राइंग हटा देता हूँ और आप लोगों को बताता हूँ कि market पूरे मई मंथ में अगर आप यहाँ पे नोटिस करो ना तो ये रेंज में एक अटक गया था। अभी रेंज क्या थी 18,050 से लेके 18,450 और अभी फ्राइडे वाले कैंडल में market ने ये रेंज को ब्रेक किया है। अगर हम लोग नॉर्मली रेंज कैलकुलेशन का भी टारगेट लेते हैं और मैं ऐसा सोचता हूँ कि अपसाइड लेवल क्या आता है तो वो 18,850 बनता है। और आप अगर यहाँ पे एक चीज़ नोटिस करोगे तो ये ऑलमोस्ट ऑल टाइम हाई का लेवल है। तो अभी अपसाइड में मेरी एक्सपेक्टेशन ये है, बट 18,850 से पहले हम लोगों को 18,700 पे भी एक रेजिस्टेंस है। अभी आने वाले वीक में मेरे लिए जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट है वो 18,200 और 18,040 का रहेगा। अभी अगर ये ब्रेकआउट में हम लोगों को ये वीक में मोमेंटम मिलता है ना तो हम लोग ये अपसाइड के टारगेट कंप्लीट होते हुए देख सकते हैं। तो market का अगर मैं आप लोगों को बोलूँ निफ्टी वाइज, मेरे को ऐसा लगता है कि क्लोज बहुत अच्छा आया है और अभी हम लोगों को मंडे ही पता चलेगा कि फाइनली इसमें मोमेंटम आता है या नहीं। अभी मैं आता हूँ बैंक निफ्टी के चार्ट पे और यहाँ पे मैं पहले मेरी सारी ड्राइंग्स हटा देता हूँ। अभी आप यहाँ पे बैंक निफ्टी का चार्ट देख रहे हो, मंथली बेसिस पे बहुत छोटे टाइम फ्रेम का ब्रेकआउट होने वाला है, बट यहाँ पे आप देख सकते हो कि वो ब्रेकआउट भी मतलब अभी ऑलमोस्ट वर्ज पे है, ये ब्रेकआउट हो सकता है। वीकली टाइम फ्रेम पे आप देखोगे कि दो वीक से market अपने ऑल टाइम हाई के रेजिस्टेंस पे कंसोलिडेट कर रहा है। और डेली टाइम फ्रेम पे है ना, यहाँ पे आप लोगों को देखने के लिए एक इंटरेस्टिंग चीज है। पहले market को ये लेवल पे रेजिस्टेंस था और मैं अपने जो ट्विटर पे हर बार वन मिनट वाले वीडियो बनाता हूँ डेली बेसिस पे, उस पर मैंने बोला भी था कि अगर market अपना सेवनटीन्थ मई का लो ब्रेक करता है तो market वीक हो जाएगा। और हम लोग ने देखा कि ट्वेंटी फिफ्थ मई को market ने लो ब्रेक किया, बट एंड के 30 मिनट्स में market में इतनी अच्छी बाइंग आई कि market अपने हाई के पास क्लोज हुआ। और फ्राइडे तो हम लोग ने देख लिया क्या कि market ने कैसा अच्छा मूवमेंट दिया है। अभी यहाँ पे देखो एक चीज आप समझ सकते हो, मैं हमेशा आप लोगों को बोलता हूँ कि स्टॉक अपने रेजिस्टेंस के पास कंसोलिडेट करता है, तो आप देखो यहाँ पे इंडेक्स भी अपने रेजिस्टेंस के पास कंसोलिडेट करता है। अगर ये कंसोलिडेशन का ब्रेकआउट होता है तो हम लोगों को बैंक निफ्टी में भी एक अच्छी अपसाइड मोमेंटम देखने मिल सकती है। और अगेन बैंक निफ्टी के लिए जो मेरा इंपॉर्टेंट सपोर्ट है वो 43,350 और अगर ये ब्रेक हो जाता है तो हम लोग 42,580 के लेवल भी देख सकते हैं। तो ये तो मैंने आप लोगों को पूरे इंडेक्स का मेरा एनालिसिस बता दिया। अभी निफ्टी बहुत ही स्ट्रांग लग रहा है। अभी देखो, एक ब्रेकआउट होना एक अलग चीज़ होती है और उसमें मोमेंटम आना अलग चीज़ होती है। जनरली ब्रेकआउट होता है और सेकंड कैंडल में ही अगर उसका मोमेंटम नहीं आता है तो उसे हम लोग फेल्ड ब्रेकआउट बोल सकते हैं। अभी अगर हम लोग सेक्टर्स की बात करें ना तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो कि लास्ट वीक में जो अंडर परफॉर्मेंस है, ऐसे कोई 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 भी सेक्टर ने ऐसा अंडर परफॉर्मेंस नहीं दिया है। और सबसे ज्यादा निफ्टी मेटल चला है, Nifty pharma, media, health care और आईटी। आईटी के बारे में तो मैंने आप लोगों को बहुत बार बताया है कि ये वैल्यू बाइंग है, बट अभी यहाँ पे मैं ना आप लोगों को एक सेक्टर बताता हूँ जो है निफ्टी मिड कैप। अभी आप निफ्टी मिड कैप का जो है ना वीकली टाइम फ्रेम का चार्ट देख रहे हो और आप अभी यहाँ पे देख रहे हो कि निफ्टी मिड कैप के चार्ट में वीकली बेसिस पे एक अच्छा ब्रेकआउट हुआ है। तो ये चीज आप लोगों को एक अपने ध्यान में रखनी चाहिए अगर आप स्टॉक सिलेक्शन करते हो तो। अभी अगर हम लोग एफ I S की बात करें तो लास्ट पूरे वीक में एफ I S buyers ही थे, यहाँ पे कोई ज़्यादा फर्क नहीं है। एक अच्छा बाइंग मोमेंटम एफ I S का शुरू हो गया है। अगर मैं डॉलर इंडेक्स की बात करूं तो मैंने आप लोगों को बताया था कि डॉलर इंडेक्स को बहुत ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट है 100.80 पे, वहां से continuously dollar index upside momentum दे रहा है और अभी वो 104.26 के आसपास ट्रेड कर रहा है। और अगर मैं इंडिया विक्स की बात करूं तो ये वीक में है ना इंडिया विक्स ने ऑलमोस्ट एट रुपीस मतलब एट पॉइंट का लो मारा था और अभी इंडिया विक्स ऑलमोस्ट 11.90 के पास चल रहा है। तो ये एक बहुत ही शॉकिंग चीज़ है। एट नंबर हमने इंडिया विक्स में बहुत टाइम बाद देखा है, बट वो सस्टेन नहीं हुआ। तो अभी भी इंडिया विक्स के हिसाब से हम लोग नॉर्मल ही है, यहाँ पे कोई ऐसी पैनिक सिचुएशन नहीं है। और अगर हम लोग क्रूड ऑयल की बात करें तो ये 72.67 के आसपास ट्रेड कर रहा है। तो अभी ओवरऑल market का सिनेरियो देख के मुझे ये लग रहा है कि market का जो पॉजिटिव मोमेंटम है वो कंटिन्यू रहेगा। market कुछ दो तीन हफ्ते के लिए साइडवेज हो गया था और अभी फिर से market अपनी पॉजिटिवनेस दिखा रहा है। तो हमें अब अगर मंडे को मोमेंटम मिलेगा तो हमें भी market में फायदा होगा और आगे हम लोग देखते हैं कि क्या कर सकते हैं। तो आज के वीडियो में जो हमारा सबसे पहला स्टॉक है उसका नाम है Hindware Home Innovation Ltd. अभी देखो ये स्टॉक का हमारे पास डेटा ज्यादा नहीं है और आप लोग जो चार्ट देख रहे हो ना ये वीकली टाइम फ्रेम का देख रहे हो। ये स्टॉक की लिस्टिंग 2019 में हुई थी और आप यहाँ पे देखते हो कि लिस्टिंग के बाद ये थोड़ा बहुत गिरा था और फिर इसने एक अच्छा हाई मारा था। 2021 ने इसमें अपना जो हाई मारा था वो लेवल हम लोग यहाँ पे मार्क कर देते हैं। इसने फाइव से फोर सेवेंटी फाइव और फोर एटी फोर का हाई मारा था। उसके बाद ये स्टॉक वापस से 270 260 तक गिर गया था और अभी रिसेंटली उसने अपने ऑल टाइम हाई वाले लेवल को ब्रेक कर दिया है। अभी देखो यहाँ पे जनरली मैं जो स्टॉक में डेटा कम होता है ना उसको मैं ज्यादा कंसिडर नहीं करता हूँ, बट यहाँ पे मैंने ये स्टॉक को क्यों कंसिडर किया है उसका रीजन है। आप यहाँ पे देख सकते हो कि इसका जो प्रीवियस रेजिस्टेंस था वो 480 से लेके 460 तक का था। वो रेजिस्टेंस को ये स्टॉक ने लास्ट वीक में बहुत ही स्ट्रॉन्ग price action के साथ ब्रेक किया है, तो ये एक पॉजिटिव चीज है। दूसरी पॉजिटिव चीज जो मुझे यहाँ पे लगी, यहाँ पे स्ट्रॉन्ग प्राइस के साथ साथ हम लोगों को स्ट्रॉन्ग वॉल्यूम भी देखने मिला है।
तो ये दोनों कॉम्बिनेशन मेरे लिए बहुत अच्छा होता है। जनरली मैं ब्रेकआउट के टाइम पे तीन चीज़ों का ध्यान रखता हूँ, प्राइस, वॉल्यूम और टाइम। यहाँ पे मेरे साथ प्राइस और वॉल्यूम तो है बट टाइम नहीं है। आप अगर यहाँ पे देखोगे तो ऑलमोस्ट दो तीन साल का पुराना ब्रेकआउट है, बट ठीक है, आप इसको एक अच्छे ट्रेड के तरीके से ले सकते हो। अभी इसका जो ब्रेकआउट है वो 475 के आसपास हुआ है। अगर आप लोगों को इसका टारगेट कैलकुलेट करना है तो सिंपल आप लोगों को रेंज कैलकुलेशन लेना है और ब्रेकआउट प्राइस के बाद ब्रेकआउट प्राइस में ऐड कर देना है। तो आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हो कि इसका अपसाइड टारगेट का जो लेवल है वो आ रहा है 687, 690 के आसपास और अभी ये 500 के आसपास ट्रेड कर रहा है और इसने 474 के पास ब्रेकआउट किया है। अगर आप लोगों को इसमें स्टॉप लॉस लगाना है तो आप 450 या तो फिर आप माइनस टेन परसेंट का स्टॉप लॉस लगा सकते हो। जैसे आपका रिस्क प्रोफाइल है उस हिसाब से आप यहाँ पे रिस्क ले सकते हो। तो ये एक स्टॉक है जो मुझे बहुत ही स्ट्रांग लग रहा है on the basis of strong price breakout और बहुत अच्छा वॉल्यूम भी इसमें यहाँ पे मिला है। अभी जो आज का हमारा सबसे ज्यादा, अगर मैं आप लोगों को बोलूं कि ये स्टॉक में आप लोगों को बहुत ज्यादा लर्निंग मिलेगी, वो स्टॉक है हमारा डिवीज लैब। अभी देखो आप लोग यहाँ पे डिवीज लैब का जो चार्ट देख रहे हो ना, ये वीकली टाइम फ्रेम का देख रहे हो। एक बार मैं आप लोगों को डिवीज लैब का मंथली टाइम फ्रेम का चार्ट दिखाता हूं और मैं आप लोगों को यहाँ पे क्या बोलना चाहता हूं ना वो चीज समझाता हूं। देखो ये स्टॉक को अगर आप देखोगे तो इसकी शुरुआत 2003 में हुई थी और ये अपने शुरुआत से ही अगर आप यहाँ पे देखोगे तो ये एक बहुत ही अच्छा इन्वेस्टर फ्रेंडली स्टॉक था। ये स्टॉक ने ऑलमोस्ट आप यहाँ पे देख सकते हो कि 500 के आसपास इसने ब्रेकआउट दिया था और ये 5500 तक भी गया है। तो ये स्टॉक ने अपने इन्वेस्टर्स को बहुत अच्छा पैसा बना के दिया है और आप यहाँ पे देख सकते हो कि ये स्टॉक अपने लाइफ टाइम में इसका जो मोमेंटम था वो बहुत पॉजिटिव था। बट रिसेंटली हम लोग ने यहाँ पे ये स्टॉक में बहुत ही अच्छा खासा करेक्शन देखा है। इसकी जो ऑल टाइम हाई थी वहां से अगर मैं इसके लो तक को गिनूं अभी तक के, तो ये स्टॉक ने ऑलमोस्ट 50% करेक्शन दिया था और अभी ये जहां पे चल रहा है वो अपने ऑल टाइम हाई से ऑलमोस्ट 35% डाउन है। तो अभी जनरली मैं आप लोगों के साथ हमारे यहाँ पे हमेशा ब्रेकआउट वाले कॉन्सेप्ट शेयर करता हूँ, पर अभी मैंने ये स्टॉक को क्यों सिलेक्ट किया है ना, ये चीज मैं आप लोगों को समझाता हूँ। अभी देखो आप अगर यहाँ पे ध्यान से देखो तो ये स्टॉक को यहाँ पे वीकली बेसिस पे एक बहुत बड़ा गैप अप हुआ था और ये जो आप गैप अप देख रहे हो ना, ये अगस्त 2020 में हुआ था। अभी अगर मैं ये गैप की परसेंटेज कैलकुलेशन करूं कि ये गैप कितने परसेंटेज का था, तो आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हो कि ये gap almost seven to eight percent का था। अब मैं ये स्टॉक को इसके लिए नहीं सिलेक्ट किया है कि इसने गैप अप किया था सेवन टू एट परसेंट का और अभी मैं इसको सिलेक्ट कर रहा हूँ। उसके पीछे का एक रीजन है। अगर कभी भी कोई स्टॉक डेली बेसिस पे गैप अप या गैप डाउन करता है ना, तो वो गैप अप या गैप डाउन बहुत जल्दी फिल हो जाता है और उसका इतना रिलेवेंस और इतना इंपॉर्टेंस नहीं होता है। बट अगर कोई स्टॉक वीकली टाइम फ्रेम पे बड़े गैप अप से ओपन होता है और वो गैप कभी भी फिल नहीं होता है, तो ऐसा माना जाता है कि फ्यूचर में वो गैप एज अ सपोर्ट काम कर सकता है और यही चीज़ आप गैप डाउन में भी कंसीडर कर सकते हो। तो मैंने आज तक अपने लाइफ में मंथली टाइम फ्रेम में तो बहुत कम गैप देखे हैं कि मंथली टाइम फ्रेम में कोई स्टॉक गैप अप या गैप डाउन हुआ था और उसके बाद वो वापस से फिल हुआ हो, बट वीकली टाइम फ्रेम में मैंने बहुत देखे हैं और बहुत रेयर होते हैं जनरली। जैसे हम लोग बोलते हैं ना कि वाइट टाइगर बहुत रेयर होता है, वैसे ये वाले गैप्स भी बहुत रेयर होते हैं। तो अभी यहाँ पे मेरा कॉन्सेप्ट बहुत ही सिंपल है। आप यहाँ पे देखो कि ये स्टॉक का जो गैप है वो यहाँ पे था, ये लेवल्स के आसपास था, और अभी ये स्टॉक ने अपने पास्ट में यहाँ पे अगर आप यहाँ पे नोटिस करोगे ना तो अपने गैप के पास सपोर्ट लिया और वहाँ पे बहुत टाइम तक कंसोलिडेट हुआ। आप यहाँ पे देख सकते हो इसका प्रीवियस गैप एरिया जो था वो था 3012 का, और अगर मैं डाउन साइड पकड़ूं तो वो था 2800 का। और इसने अच्छी रैली लेने के बाद वापस से ये टाइम फ्रेम में यहाँ पे गैप के पास बहुत कंसोलिडेट किया था। अगर आप यहाँ पे देखोगे वीक वाइज तो ऑलमोस्ट 7-8 वीक इसने गैप के अंदर कंसोलिडेट किया। अभी देखो कोई स्टॉक अगर गैप के पास आता है तो it's not a blind buy, आपको यहाँ पे ब्लाइंड बाय नहीं करना चाहिए, आपको वेट करना चाहिए एक पॉजिटिव कैंडल के लिए जो अभी हम लोगों को लास्ट वीक में मिला है। अगर आप ये कैंडल देखोगे तो ये कैंडल की स्ट्रेंथ बहुत ही स्ट्रांग है और इसको हम लोग एक स्ट्रांग कैंडल से कंसिडर कर सकते हैं। और इसके पहले अगर आप ये स्टॉक का ट्रेंड देखोगे तो कंटिन्यूसली डाउन ही था। तो विद दिस कैंडल ये स्टॉक ने अपना डाउन ट्रेंड भी ब्रेक कर दिया है, हम ऐसा कंसीडर कर सकते हैं। और ये कैंडल हम लोगों को एक इंडिकेशन दे रहा है कि यहाँ पे जो बहुत साल पहले जिन लोगों ने मिलके अपने पावर के साथ ये स्टॉक में गैप अप करवाया था वो बायर्स अभी ये स्टॉक में वापस आ गए हैं। तो अभी ये एक बहुत ही अच्छी इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी हो सकती है। अगर आप लोग ऐसा सोचते हो कि कोई अच्छी लार्ज कैप और क्वालिटी कंपनी में एक रीजनेबल प्राइस में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए तो ये स्टॉक में आप लोगों को जरूर कंसीडर करना चाहिए। अभी यहाँ पे मेरा ट्रेड प्लान क्या हो सकता है? अगर आप एक रिस्की ट्रेडर हो तो अभी आप ये स्टॉक को यही प्राइस में खरीद सकते हो। 3500 का इसका प्राइस चल रहा है। अगर आप एक सेफ ट्रेडर हो और आपको ज्यादा रिस्क नहीं लेना है तो कुछ टाइम के बाद अगर ये स्टॉक वापस से यहाँ पे कंसोलिडेट होके 3100 और 3000 के आसपास आएगा तब आप बाय करना। अगर आपको दोनों चीज का फायदा उठाना है तो समझो आपको 100 क्वांटिटी परचेस करनी है तो आप अभी 50 क्वांटिटी परचेस कर सकते हो और 50 क्वांटिटी आप 3000 या 3100 के आसपास खरीद सकते हो। इसमें जो आपका स्टॉप लॉस है ना वो ये रख सकते हो 2740 का, और इसका जो पहला एक्सपेक्टेड टारगेट है वो हमारा रहेगा 4600 और जो दूसरा मेरा एक्सपेक्टेड टारगेट है वो रहेगा 5425। तो अगर आप यहाँ पे रिस्क टू रिवॉर्ड कैलकुलेट करोगे तो रिस्क टू रिवॉर्ड के बेसिस पे भी ये ट्रेड बहुत ही अच्छा बन रहा है। और अगर इसने अपना लाइफ टाइम हाई जो 5425 है अगर ये ब्रेक कर दिया तो यहाँ पे आप लोगों को फिर से एक मल्टी बैगर रिटर्न मिल सकता है। तो ये था मेरा एनालिसिस ये दोनों स्टॉक के ऊपर। अभी मैंने आप लोगों को बोला था कि मैं आप लोगों के साथ दूसरे भी बहुत सारे स्टॉक शेयर करना चाहता था, पर मेरे पास यहाँ पे इतना टाइम नहीं है।
आप खुद वो स्टॉक के चार्ट देख सकते हो। एक है बालकृष्णा इंडस्ट्री, उसने भी बहुत अच्छा ब्रेकआउट दिया है। एक इंडोको टेक करके एक है, एक दीपक नाइट्राइट करके स्टॉक है, उसने भी बहुत अच्छा ब्रेकआउट दिया है। एक मेड प्लस हेल्थ सर्विस करके एक स्टॉक है, उसने भी बहुत अच्छा रिवर्सल ब्रेकआउट दिया है। ये सारे स्टॉक का आप एनालिसिस करिए और मेरे साथ मेरे ट्विटर अकाउंट पे शेयर करिए। अभी आप लोगों को मैं यहाँ पे एक डिस्क्लेमर दे देता हूँ कि यहाँ पे मैंने आप लोगों को जो भी चीज़ें बताई है ना, मेरी कोई भी बाइंग या सेलिंग रिकमेंडेशन नहीं है। मैं सिर्फ आप लोगों को price action का पावर बता रहा हूँ और हर वीडियो में कुछ नई चीज़ सिखाने की कोशिश करता हूँ। तो I wish मैंने ये वीडियो में भी आप लोगों को कुछ नई चीज़ सिखाई थी। अगर आप लोगों को कुछ नई चीज़ सीखने मिली है तो आप कमेंट में ज़रूर बताइए और मुझे पता ही है कि आपने यहाँ पे ये वीडियो में आज नया चीज़ क्या सीखा। अगर आप लोगों को ऐसे ही कॉन्सेप्ट रेगुलरली बेसिस पे सीखने हैं तो आप हमारी स्टॉक बॉक्स मेथड को ज्वाइन कर सकते हो। मैं हमारे स्टॉक बॉक्स मेथड में पूरे साल आप लोगों को मेंटोरिंग करता हूं और आप लोगों के साथ ऐसे ट्रेडिंग सेटअप शेयर करते रहता हूं। और यहाँ पे क्या है ना, स्टार्टिंग में आप लोगों को लर्निंग कंटेंट मिलता है जो आप लोगों को देखना है और सीखना है। उसके बाद हम लोग महीने में तीन से चार सेशन लेते हैं जिसमें मैं कंटिन्यूसली ऐसे सारे स्टॉक्स में एनालिसिस करता हूं और जो भी लाइव अपॉर्चुनिटी होती है वो आप लोगों के साथ शेयर करता हूं। तो अगर आप लोगों को स्टॉक बॉक्स मेथड में ज्वाइन होना है तो आप मेरे नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दी है, आप वहां पे जाके ज्वाइन हो सकते हो। और अगर आप लोगों ने अभी तक Stock market में ट्रेडिंग या इन्वेस्टमेंट करने के लिए डीमैट अकाउंट नहीं खोला है तो उसकी भी मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां पे जाके ट्रेडिंग और डीमैट अकाउंट खोल सकते हो। तो बस ये था मेरा आज का ये वीडियो और मैंने पूरी कोशिश की आप लोगों को प्रॉपर नॉलेज देने के लिए। शायद आज का वीडियो थोड़ा बड़ा हो गया रहेगा, बट मुझे ऐसा लगता है कि वीडियो बड़ा या छोटा होने से मतलब नहीं होता है। वीडियो में अगर आप लोगों को कुछ अच्छी लर्निंग सीखने मिली है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अभी अगर आप लोगों ने मेरे वीडियो को पसंद किया है तो आप मेरे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिए। और हाँ, मैंने कल हमारे चैनल पे एक नया पॉडकास्ट लॉन्च किया था जिसमें विवेक मिश्रानी जी ने है ना पावर ऑफ कंपाउंडिंग के बारे में बताया है और उन्होंने बताया कि टेक्निकल और फंडामेंटल को ज्वाइन करके आप कैसे टेक्नो फंडा स्टॉक्स ढूंढ सकते हो। तो अगर आप लोगों ने वो पॉडकास्ट नहीं देखा है तो उसकी लिंक मैं यहाँ पे डाल दूंगा, आप जाके जरूर देखिए। अगर आप लोगों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। मैं मिलूंगा आप लोगों से ऐसे ही कोई नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।